दिल्ली में पानी के बढ़ते संकट को लेकर दाखिल दिल्ली सरकार की याचिका पर सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली सरकार को आदेश दिया कि वो हलफनामा दायर करके बताएं कि पानी की बर्बादी रोकने के लिए उसने क्या-क्या कदम उठाए हैं। सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के दौरान उस मामले को भी उठाया जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हिमाचल प्रदेश सरकार को हरियाणा के जरिए दिल्ली को एक सौ सैंतीस क्यूसेक पानी छोड़ने का आदेश दिया था। दिल्ली सरकार के वकील ने कहा कि अवैध तरीके से पानी को ले जाने वालों के खिलाफ दिल्ली पुलिस कार्रवाई करे। कोर्ट ने दिल्ली सरकार के वकील से सवाल किया कि आप हमको बताओ कि आपने पानी की बर्बादी और पानी के अवैध तरीके से होने वाली खरीद को रोकने के लिए क्या किया है। जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा और जस्टिस प्रसन्ना बी वराले की अवकाशकालीन पीठ ने दिल्ली सरकार से कहा कि अगर वो टैंकर माफिया से नहीं निपट सकती तो वो दिल्ली पुलिस से इस मामले में कार्रवाई करने को कहेगी। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर भी नाराजगी जताई कि एक तरफ हिमाचल प्रदेश सरकार ने लिखित में सुप्रीम कोर्ट में कहा कि हमने आदेश के तहत एक सौ सैंतीस क्यूसेक पानी दिल्ली के लिए छोड़ दिया है, जबकि सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हिमाचल प्रदेश के वकील का कहना था कि हम पानी छोड़ने को तैयार हैं। अलग-अलग तरह के बयानों से नाराज सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर ऐसा है तो ये तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मामला है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दिल्ली में कहा जाता है कि टैंकर माफिया काम कर रहा है, अगर आप इस पर कार्रवाई नहीं करते हैं तो हम इस मामले को दिल्ली पुलिस को दे देंगे। कोर्ट ने हिमाचल सरकार के ऑफिसर के अदालत में तलब करते हुए ये कहा कि आपने एक सौ सैंतीस क्यूसेक पानी को लेकर अदालत में गलत जवाब दिया। पहले कहा अतिरिक्त पानी है, आपने फिर कहा पानी रिलीज कर दिया, इसका मतलब एक्स्ट्रा पानी नहीं था। अदालत में गलत जवाब दिया गया, हम आपके अधिकारी को जेल भेज देंगे। कोर्ट ने कहा कि हमने आपके कहने पर आदेश जारी किया था एक्स्ट्रा पानी को लेकर, अब पानी के फ्रेश सप्लाई की बात कहां से आ गई। वहीं हरियाणा सरकार ने सवाल खड़े करते हुए कहा कि दिल्ली में पानी की आपूर्ति में ही बावन दशमलव नौ पांच प्रतिशत पानी बर्बाद हो जाता है। दिल्ली सरकार ने इस पर आपत्ति जताते हुए कहा कि हर राज्य में पानी की सप्लाई में औसतन पचास फीसदी पानी बर्बाद हो जाता है। Bureau report, APN.